हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। डियर गाइस, मैं हूं अशोक कुमार और आप देख रहे हैं मेरा YouTube channel your English Mentor. Guys, आज हम वाट एवर को रिप्लेस करके वाट एवर की जगह पर विच का इस्तेमाल करना सीखेंगे। वाट एवर को रिप्लेस करके वाट एवर के सेंस में, वाट एवर के ही मतलब में, वाट एवर की मीनिंग में हम विच का इस्तेमाल करेंगे। गाइस, इस वीडियो से पहले मैंने जो दो वीडियोस बनाए हैं उसमें हमने हू एवर की जगह पर हु का इस्तेमाल किया, हू एवर के सेंस में। हुम एवर की जगह पर हुम का इस्तेमाल किया, हुम एवर के सेंस में। और विच एवर की जगह पर हमने विच का इस्तेमाल किया, विच एवर के सेंस में। इसी तरह गाइज आज के इस वीडियो में हम वाट एवर की जगह पर विच का इस्तेमाल करना सीखेंगे। आज जो हम सेंटेंसेस लेंगे या एग्जांपल्स लेंगे, उन एग्जांपल्स में वाट एवर का इस्तेमाल कंपाउंड relative pronoun की तरह है। वाट एवर को रिप्लेस करके वाट एवर की जगह पर हम विच का इस्तेमाल करेंगे। गाइज हम विच का इस्तेमाल relative pronoun की तरह पढ़ चुके हैं। आज जब हम वाट एवर को विच में चेंज करेंगे या वाट एवर की जगह पर विच का इस्तेमाल करेंगे तो गाइज उन सेंटेंसेस में विच का फंक्शन relative pronoun की तरह होगा। कंपाउंड relative pronoun सेंटेंस में अपनी अलग मीनिंग रखते हैं और relative pronoun सेंटेंस में अपनी अलग मीनिंग रखते हैं। गाइस वैसे तो हम जानते हैं वाट एवर का मतलब होता है जो कुछ या जो कुछ भी, और विच का मतलब होता है जो या जो कोई चीज़। लेकिन गाइस आज हम वाट एवर की जगह पर विच का इस्तेमाल इस तरह से करेंगे कि विच जो है वो वाट एवर का सेंस दिखाएगा, वाट एवर की मीनिंग दिखाएगा। मतलब वाट एवर और विच दोनों का मतलब एक ही होगा, दोनों का सेंस एक ही होगा, दोनों की मीनिंग एक ही होगी। गाइस अगर आप बोलते वक्त या लिखते वक्त वाट एवर का इस्तेमाल करना ना चाहें तो उसकी जगह पर आप विच का इस्तेमाल कर सकते हैं। चलें गाइस वीडियो शुरू करते हैं। यहाँ पर मैंने लिखा है वाट एवर और वाट एवर, वाट एवर के सामने मैंने लिखा है विच। वाट एवर की जगह पर आज हम इन सेंटेंस में आप जो सेंटेंसेस देख पा रहे हैं, ये जो सेंटेंसेस हैं इनमें वाट एवर का, वाट एवर का इस्तेमाल किया गया है। वाट एवर की जगह पर हम विच का इस्तेमाल करेंगे। वाट एवर और विच दोनों का मतलब एक ही बनेगा। जब हम वाट एवर की जगह पर विच को एक ऐसे अंदाज में इस्तेमाल करेंगे, विच जो वो वाट एवर की मीनिंग दिखाएगा। मतलब दोनों का मतलब, दोनों की मीनिंग, दोनों का सेंस एक ही होगा। वाट एवर और विच का मतलब होगा जो कुछ भी, जो कुछ या जिस किसी की। वाट एवर और विच का जो आज हम मतलब लेंगे इन सेंटेंसेस में, जो कुछ भी, जो कुछ या जिस किसी की, इस तरह की दोनों की मीनिंग होगी। तो गाइस यहाँ पर मैंने लिखा है वाट एवर को हम विच में तो चेंज करेंगे, विच हमारा एक relative pronoun है। आज जो हम सेंटेंस लेंगे इनमें विच का इस्तेमाल relative pronoun की तरह होगा और वाट हमारा एक कंपाउंड relative pronoun है।
लेकिन गाइस आप जानते हैं वाट एवर जो है वो कंपाउंड relative pronoun है, अपनी अलग मीनिंग रखेगा और विच जो है वो एक relative pronoun होगा और वो भी अपनी अलग मीनिंग रखता है। लेकिन हम विच विच से पहले हम, मैंने यहाँ पे स्पेस स्पेस छोड़ी है, जगह छोड़ दी है। विच से पहले हम कौन सा लफ्ज़ इस्तेमाल करेंगे, ऐस, ऐसी क्या चीज़ हम विच से पहले लगाएंगे जो विच जो है वो वाट एवर का सेंस दिखाएगा। चलिए गाइस एग्जाम्पल्स देखते हैं, एग्जाम्पल से आपका जो कॉन्सेप्ट वो क्लियर हो जाएगा। Whatever he did he did well, whatever he did he did well, जो कुछ भी उसने किया उसने अच्छा किया। Whatever he did he did well, जो कुछ भी उसने किया या जो कुछ उसने किया वो उसने अच्छा किया। तो गाइस इसका मतलब ये है, यहाँ पर हम वाट एवर की जगह पर अब हम क्या करेंगे, विच का इस्तेमाल करेंगे और विच को इस तरह इस्तेमाल करेंगे कि विच जो वो वाट एवर का सेंस दिखाएगा। वाट एवर का यहाँ पे मतलब है जो कुछ भी या जो कुछ, विच भी यही मतलब दिखाएगा, जो कुछ भी या जो कुछ। Whatever he did he did well. और दूसरा जो हमारा एग्जाम्पल है इसमें he found whatever he was looking for, he found whatever he was looking for, उसे वो मिल गया जिस किसी की वो तलाश कर, कर रहा था, जिस किसी को वो या जिसे वो ढूंढ रहा था। तो गाइस आप देख पा रहे हैं इस सेंटेंस में भी वाट एवर का इस्तेमाल है। अब हम अगर हम लिखते वक्त या बोलते वक्त वाट एवर का इस्तेमाल ना करें तो उसकी जगह पर हम विच का इस्तेमाल कर सकते हैं। कैसे, यहाँ पर मैं लिखता हूँ वाट एवर को हम रिप्लेस करके वाट एवर की जगह पर विच का इस्तेमाल इस तरह करेंगे। हम वाट एवर की जगह पर एनीथिंग विच का इस्तेमाल करेंगे, anything which, anything which, anything which he did he did well, whatever he did he did well, या हम कह सकते हैं anything which he did he did well, जो कुछ भी उसने किया वो अच्छा किया। दूसरा एग्जांपल है he found whatever he was looking for, इसमें भी वाट एवर की जगह पर हम इस्तेमाल करेंगे anything which. He found anything which he was looking for, he found anything which he was looking for, he found whatever he was looking for, या हम कह सकते हैं he found anything which he was looking for, उसे वो मिल गया जिस किसी की वो तलाश कर रहा था, या उसने वो ढूंढ लिया जिस किसी की वो तलाश कर रहा था। लुकिंग फॉर का मतलब है तलाश करना या ढूंढना। वाट एवर की जगह पर हम एनीथिंग विच का इस्तेमाल करेंगे। तो गाइस यहाँ पर मैंने बताया था वाट एवर हमारा कंपाउंड relative pronoun है इन सेंटेंसेस में, और विच जो है वो relative pronoun. Relative pronoun से पहले उसका एंटीसीडेंट देना ज़रूरी होता है। एंटीसीडेंट कोई नाउन होता है या कोई प्रोनाउन होता है। यहाँ पर हमने क्या लिया है, यहाँ पर हमने लिया एनीथिंग।
एनीथिंग which. सिर्फ हम विच को इस्तेमाल नहीं कर सकते, वाट एवर की जगह पर हम सिर्फ विच का इस्तेमाल नहीं कर सकते। हम क्या लिखेंगे, एनीथिंग विच। लिखते वक्त या बोलते वक्त हम एनीथिंग विच का इस्तेमाल करेंगे वाट एवर की जगह पर। जब हम विच से पहले एनीथिंग इस्तेमाल करेंगे, विच से पहले एनीथिंग लगा देंगे तो विच जो है वो वाट एवर का सेंस दिखाएगा। अब यहाँ पर दोनों का मतलब होगा जो कुछ भी या जो कुछ। अगर हम लिखते वक्त या बोलते वक्त वाट एवर का इस्तेमाल करना ना चाहें तो उसकी जगह पर हम एनीथिंग विच का इस्तेमाल कर सकते हैं। वाट एवर और एनीथिंग विच दोनों का मतलब होगा जो कुछ भी, जो कुछ या जिस किसी ने। तो गाइज उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो समझ आ गया होगा। डियर गाइज अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे, अगर आपने इस वीडियो से कुछ नया सीखा है तो वीडियो को लाइक करें। और गाइज अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिए, क्योंकि मेरा हर नया अपलोड होने वाला वीडियो आपको नोटिफिकेशन टाइम पर मिलता रहे। चलिए गाइज मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye, thanks for watching.